तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, क्या आप भी अपने pixellab में कस्टम font को ऐड नहीं कर पाते हो? जब भी आप अपने pixellab एप्लीकेशन में font को ऐड करने जाते हो तो वहाँ पे जो है कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है। तो हम इस प्रॉब्लम को कैसे परमानेंटली ठीक कर सकते हैं इसी के बारे में पूरा डिटेल में समझेंगे। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। ये जो प्रॉब्लम है वो बहुत सारे लोगों के साथ होता है। जब भी आप pixellab में कस्टम font को ऐड करने जाते होंगे तो आपको ये जो प्रॉब्लम है वो नॉर्मली दिखता ही होगा। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं इसी के बारे में पूरे डिटेल में समझेंगे। अगर आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लोगे तो मैं 100% दावे के साथ कहता हूँ बिल्कुल इजीली सही कर पाओगे। तो आइए हम जानते हैं कि pixellab में कस्टम font को कैसे ऐड करते हैं और हमारे साथ font add करने में जो प्रॉब्लम हो रहा है इस तरह से इसको हम कैसे ठीक करते हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। तो pixellab में कस्टम font को ऐड करने के लिए आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो मैं अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च में लिखना है DaFont, D A F O N T, DaFont Hindi लिख के आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे ही आप डा font लिख के सर्च करोगे तो आपके सामने में ऐसा इंटरफेस शो होगा। तो आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन मिल जाएगा foreign look various font DaFont dot com. तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मल्टीपल font यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे जो भी font आपको रखना है pixellab में, जो भी font pixellab एप्लीकेशन में आपको ऐड करना है, उस font को यहाँ पे आपको अपने हिसाब से क्लिक करके और यहाँ पे डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके, यहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे क्रोम से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको अपने फ़ोन में फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है। फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस font को जो आप font को डाउनलोड किए हैं इस font को आपको यहाँ से मूव करना है। मूव करने के लिए आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा मूव टू का, तो आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड न्यू फोल्डर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक फ़ाइल क्रिएट कर लेना है कोई भी नाम से, तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे मूव टू फोल्डर के ऑप्शन पे क्लिक करके इस फाइल को यहाँ पे मूव कर देना है। मूव करने के बाद आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद आपको इंटरनल स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करके आप जो फाइल क्रिएट किए हो उस फाइल को आपको यहाँ पे ढूंढ लेना है। तो मैं अभी इस फाइल को क्रिएट किया हूँ और इसको क्या करना है, आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करना है। यहाँ पे क्लिक करके आपको इसको एक्सट्रैक्ट करना है। यहाँ पे क्लिक करके जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको जिप फाइल को यहाँ पे डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसको डन पे क्लिक करके डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद आपको यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद आपको pixellab एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। pixellab एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल अप करना है। स्क्रॉल अप करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा font का। तो सिंपली हम यहाँ पे font के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। font के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे pixellab में जो भी font अवेलेबल होगा वो सभी font यहाँ पे शो होने लगेगा। तो आपको यहाँ पे अपना font add करने के लिए, कस्टम font add करने के लिए माई font के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने में जब भी, भी आप font को ऐड करते होंगे तो ऐसा यहाँ पे प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता होगा। तो हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, तो इसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे फाइल का जो ऑप्शन शो हो रहा है यहाँ पे राइट साइड में टॉप पे, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जो font को डाउनलोड किए हैं, जो फाइल में आप यहाँ पे सेव किए हैं, मूव किए हैं, उस फाइल को आपको यहाँ पे ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है फ्रेशमैन के ऑप्शन पे और यहाँ पे ऐड डिक्शनरी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड डायरेक्टरी के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो font यहाँ पे ऐड होगा ही नहीं। तो आपको क्या करना है, आपको इस pixellab एप्लीकेशन को यहाँ से डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपने Telegram का लिंक यहाँ पे डाल दिया हूँ। तो आपको क्या करना है, Telegram पे आना है। Telegram पे आने के बाद आपको क्या करना है, pixellab का यहाँ पे ओल्ड वर्जन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है, यहाँ पे क्लिक करके। pixellab ओल्ड वर्जन को इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे स्क्रॉल अप करना है और यहाँ पे font के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको माई font के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे राइट ऑफ कॉर्नर यहाँ पे फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है और जो font आप यहाँ पे डाउनलोड किए हो उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आपको इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड डायरेक्टरी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो लाइव प्रूफ यहाँ पे जो है font add हो गया है। तो अगर आपको और एक्स्ट्रा font को ऐड करना है तो आपको यहाँ पे फिर से फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका जिस भी फाइल में font है आपको वहाँ पे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड डायरेक्टरी के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसे ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हो। इन सभी font को मैं अपने Telegram चैनल पे डाल दूंगा। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके Telegram के लिंक पे क्लिक करके आप इन सभी font को यूज कर सकते हो बिल्कुल आसानी से। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से अगर आप भी pixellab एप्लीकेशन में कस्टम font को ऐड नहीं कर पा रहे हो तो बिल्कुल आसानी से कर पाओगे।
तो आई होप वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में घंटी की आइकन जरूर दबाना ताकि इस तरह का हर नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.